Dear student, we have to discuss about integrated curriculum. हम इंटीग्रेटेड करिकुलम की बात कर रहे हैं और इंटीग्रेटेड करिकुलम के अंदर जो है ना इस वक्त तक हम एक और रोल डिफाइन किया है और वो हमारे पास रोल है कम्युनिटी का। जो थ्योरेटिकल पार्ट है वो स्कूल के अंदर है और उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी टीचर के अंदर है। जो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट है वो कम्युनिटी के साथ रिलेटेड है। यहाँ पे अगर कोई हमें गैप नज़र आएगा तो वो हमारी जो टीचिंग लर्निंग प्रोसेस है उसकी इफ़ेक्टिवनेस के ऊपर असरअंदाज होगा। और हमने उसके ऊपर देखा कि अगर जो हम सस्टेनेबल बिहेवियर चाह रहे हैं उसके अंदर जो हमारा कम्युनिटी का रोल है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। हमने उसके अंदर आपको एग्जांपल भी दी, हमने आपको रिश्वत की एग्जांपल भी दी और आपको बताया कि वो वहाँ पर कैसे तजाद की सूरत में उसके ऊपर असरअंदाज होगा और उसकी जो सस्टेनेबिलिटी है वो किस अंदाज में जो है प्रॉब्लम का शिकार हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ कि हमारे जो यंग पीपल हैं, सोसाइटी का जो रोल है वो भी एक इम्पॉर्टेंट रोल है। अब उसके अंदर जो एक नई जो इम्पोर्टेंट बात है वो है हमारे पास ड्रग एंड वायलेंसेस। अब हमने स्कूल के अंदर बच्चों को अवे फ्रॉम द ड्रग कर दिया, हमने उनको ये समझा दिया कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से आपने डिफरेंसेस में नहीं जाना, आपने कोई वायलेंसेस नहीं करनी, रूल्स को नहीं तोड़ना। हमने ये दो बातें, ये दो पॉइंट हमने उसे स्कूल के अंदर पहले उसको अवेयरनेस दी, फिर उसको उसके नुकसानात बताए, फिर उसका बिहेवियर चेंज किया, उसका वैल्यू सिस्टम बनाया। अब ये जो बिहेवियर उसका हमने चेंज किया है रिगार्डिंग ड्रग्स एंड वायलेंस, इसको हम उस वक्त तक सस्टेन नहीं रख सकते जब तक हमारी जो सोसाइटी का पार्ट है, हमारी जो कम्युनिटी का पार्ट है, वो हमारे इसके साथ अलाइन नहीं हो। यानी उसकी मैं एग्जांपल आपको देना चाहूँगा। अगर हमारी सोसाइटी ड्रग फ्री नहीं है तो वो जो हमने एक बिहेवियर डेवलप किया है बच्चे के अंदर, जो ड्रग्स से दूरी का बिहेवियर डेवलप किया है, हमारे लिए सस्टेन करना मुश्किल हो जाएगा। हमने यंग लर्नर को ये सिखा दिया कि डिफरेंस ऑफ ओपिनियन के अंदर आपने डिफरेंस नहीं डालना, और वो इस बात के ऊपर हमारे पास आमादा भी हो गया।
सोसाइटी के अंदर अगर वायलेंस ख़त्म नहीं होगी, वो किसी भी वजह से है, वो जेंडर की वजह से है, वो हमारे पास रिलीजन की वजह से है, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन की वजह से है, अगर वो ख़त्म नहीं होगी तो हम इस बच्चे की जो चेंज लाए हैं उस बिहेवियर को सस्टेन करना हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। अब जो हमारा इन्वायरमेंटल जो हमारा एक्शन है वो बेसिकली इन्वायरमेंटल Education जो है ना वो हमें प्रोवाइड करता है। इसी के अंदर हम हमारी स्टोरी टेलिंग है जो हमारी इफ़ेक्टिवनेस को बनाती है, हमारी मुख्तलिफ एबिलिटीज़ हैं, हमारे सोसाइटी की जो मिसालें हैं वो एक रोल प्ले करती हैं बिहेवियर पार्ट में। अगर यहाँ पर वो पार्ट हमारा मिसिंग है, यानी जो हमने तीसरा पार्ट हमने सोसाइटी को बनाया था, अगर सोसाइटी का वो पार्ट मिसिंग है और जो कुछ हम पढ़ा रहे हैं वो इंटीग्रेट नहीं हो रहा प्रैक्टिसेस के अंदर, तो वो एक प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। वो प्रॉब्लम कहाँ पे क्रिएट करेगा? वो सस्टेनेबिलिटी के ऊपर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। देखें, एक बच्चा है मेरे पास आया, फ़र्ज़ करें उसने ECE में आया, फिर प्राइमरी में आया, फिर सेकेंडरी के अंदर आया। मैंने उसका एक डेवलपमेंटल प्रोसेस किया, कॉन्शियस उसके कॉन्शियसनेस के अंदर जो है ना मैंने चीज़ें ट्रांसफॉर्म करनी कर शुरू कर दी। अब सोसाइटी भी उसके अंदर ट्रांसफॉर्म हो रही और इन दोनों के दरमियान जो गैप है वो उसकी पर्सनैलिटी के अंदर तज़ाद पैदा करने का बायस बनेगा। देखें, हम चेंज तो ला सकते हैं, ये हमने बात कर दी। हमने एक एग्जाम्पल से ये भी आपको बता दिया कि हम तमाम डायमेंशंस के अंदर जो एस डी जीज़ के अंदर दी हुई हैं, हम करिकुलम के ज़रिए, प्रैक्टिस के ज़रिए हम क्रिएटिव लर्निंग भी पैदा कर सकते हैं, बिहेवियरल मॉडिफिकेशन भी कर सकते हैं। लेकिन हम integrated society, integrated curriculum, society और इसका गैप जो है इसको मिनिमाइज किए बगैर हम इसको सस्टेन नहीं कर सकते। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें अगर फ़र्ज़ करें कि हम ड्रग्स की बात करते हैं या वायलेंस की बात करते हैं, तो अगर हमें बच्चों के अंदर बिहेवियर को सस्टेन करना है तो सोसाइटी से हमने उसको मिनिमाइज़ करना है। अगर हम सोसाइटी से, कम्युनिटी से उसको मिनिमाइज़ करेंगे ड्रग को, उसको मिनिमाइज़ करेंगे वायलेंस को, तो वो ऑटोमेटिकली वो मिनिमाइज़ होगा तो उसके असरात मुरत्तब होंगे बच्चे पे और उसकी जो सस्टेनेबिलिटी है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो जाएगी।